राजस्थान विधानसभा चुनाव में इस बार मुस्लिम बाहुल्य सीटों पर हिंदू वोटों के बंटवारे को रोकने के लिए भाजपा ने आक्रामक रणनीति तैयार कर ली है। इन सीटों पर जीत के लिए पार्टी हिंदू वोटों के डायवर्जन को रोकने का काम करेगी। नमस्कार, मैं प्रशंसा, स्वागत है आपका सन्स इंडिपेंडेंस की स्पेशल रिपोर्ट में। विधानसभा चुनाव में हिंदुत्व के साथ खड़ी भाजपा ने मुस्लिम बाहुल्य सीटों पर डायवर्जन को रोकने के लिए आक्रामक रणनीति तैयार की है। यहाँ प्रचार का काम देश में हिंदुत्व की पताका फहरा रहे नेताओं को दिया जाएगा। मुख्य रूप से यूपी के सीएम Yogi Adityanath के अलावा असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा को सूची में शामिल किया गया है। चुनावी सभा और रोड शो में इन नेताओं की सबसे ज्यादा भागीदारी होगी। वैसे मुस्लिम बाहुल्य सीटों की संख्या 40 है, लेकिन इनमें से 18 सीट पर ज्यादा फोकस किया गया है। पार्टी यहाँ तुष्टिकरण के मुद्दे को हवा देगी, जिससे हिंदू वोट डाइवर्ट नहीं हो पाएँगे। साथ ही मुस्लिम मतदाताओं को भी गहलोत सरकार की कथित तुष्टिकरण की राजनीति को समझाया जाएगा। वर्ष 2013 के चुनाव में भाजपा ने चार सीटों पर मुस्लिम प्रत्याशी उतारे थे, जबकि वर्ष 2018 में टोंक सीट पर अंतिम क्षण में अजित मेहता का टिकट काटकर यूनुस खान को उतारा था। कांग्रेस ने वर्ष 2018 के चुनाव में 16 मुस्लिम प्रत्याशी उतारे, जिसमें से 9 जीते थे। भाजपा ने नई स्ट्रैटेजी बनाते हुए कांग्रेस के तुष्टिकरण को बेनकाब करने के लिए प्रारूप तैयार किया है, जिसमें पहला जयपुर बम कांड, दूसरा उदयपुर में पिछले वर्ष जून में कन्हैया लाल की बेरहमी से हत्या, और तीसरा जयपुर के सुभाष चौक इलाके में धर्म विशेष के युवक की मौत पर सरकार का उसी दिन 50 लाख रुपए का मुआवजा, चौथा करौली में नव संवत्सर के दौरान निकल रही रैली में पथराव और फिर आगजनी, दंगे जैसे मुद्दे शामिल हैं। साल 2018 में हुए राजस्थान विधानसभा चुनाव में कांग्रेस बतौर विपक्षी पार्टी मैदान में थी। कांग्रेस उनचालीस दशमलव आठ फीसदी वोट शेयर के साथ निन्यानवे सीटें जीतकर सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरी, लेकिन बहुमत के लिए जरूरी 100 सीट के आंकड़े से महज एक सीट के अंतर से पीछे रह गई। वहीं बतौर सत्ताधारी पार्टी मैदान में उतरी बीजेपी वोट शेयर के लिहाज से मामूली अंतर से पीछे रह गई थी। कांग्रेस के उनचालीस दशमलव आठ फीसदी वोट शेयर के मुकाबले बीजेपी का वोट शेयर उनचालीस दशमलव तीन फीसदी रहा था। बीजेपी को तिहत्तर सीटें मिली थी। चुनाव आयोग के मुताबिक राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 में 5 करोड़ 25 लाख मतदाता अपनी सरकार चुनने के लिए मतदान करेंगे। प्रदेश में 2 करोड़ तिहत्तर लाख पुरुष और 2 करोड़ बावन लाख महिला मतदाता हैं। राजस्थान में सरकार किसकी बनेगी, ये निर्धारित करने में करीब 22 लाख मतदाताओं की अहम भूमिका होगी, जो पहली बार मतदान करेंगे। कांग्रेस सरकार के तुष्टिकरण को तोड़ने के लिए भाजपा ने प्लान तैयार किया है। क्या मुस्लिम बाहुल्य सीटों पर हिंदुओं के वोट से भाजपा बनाएगी अपनी सत्ता? हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।